महात्मा गांधी जी जब जिन्दा थे तब भी उनको कई अंतराष्टी मीडिया में ऐसे रूपों में दिखाया गया था जिसकी आज लोग कल्पना तक नहीं कर सकते हैं आज भले ही गांधी जी के उपर इसलाम परस्त, मुस्लिम परस्त, हिंदू विरूधी, महिला उत्पिडन, दलित विरूधी या अंग्रेजों के दलाल जैसे कई आरोप जब लगते हैं तो उनके समर्थक तिल मिला जाते हैं लेकिन 1930 और 1940 के दसक के दवरान अलग-अलग अंतराष्टी अखवारों में पत्र-पत्रिकाओं में भी गांधी जी को तानासाह से ले करके मुर्ख, बेवकूफ, कन्फ्यूज, नंगा फकिर और नाजाने क्या-क्या बोल दिया गया था न्यूज हंटर्स पर आज महात्मा गांधी की चर्चा उन्ही अखवारों और उन्ही काटूनों और उन्ही पत्र-पत्रिकाओं के सहारे करेंगे साल 1947 में हिंदुस्तान को आजादी मिलने के बाद, देश के विभाजन के समय, देश में जो दंगे हो रहे थे, हिंदू-मुसल्मान आपस में लड़ रहे थे लासों के जो धेर लग रहे थे, जो अफरा तफरी का महौल पूरे हिंदुस्तान में बना हुआ था उसके लिए महात्मा गांधी जी को दोस्त देने में सिर्फ नाथोराम गौड से या सावर कर जैसे लोग या फिर आरेसेस और हिंदु महासभा जैसी संस्था सिर्फ नहीं थी बनकि अंतराष्टिय सतरपर, बड़ी बड़ी अंतराष्टिय मीडिया हौसेस, बड़ी बड़ी अंतराष्टिय पत्र पत्रिकावों ने भी महात्मा गांधी जी को हिंदुस्तान के विभाजन से ले कर वहाँ पे जो मारकाट हो रहा था उसके लिए दोसी बता रहे थे साल 1947 के दोरान अमरीका के परसिद्ध अखवार वासिंग्टन पोस्ट में छपी महात्मा गांधी जी की इस काटून में इस पूरे रक्थपात कन्फ्यूजन और अंतह विरूद के लिए गांधी जी को ही दोसी बताया गया है इस काटून का सीर्षक था With His Fit In The Cloud मतलब भारत की आजादी के बाद देश को जो अविवस्था के बादल ने घेरा था जो संकट के बादल ने पूरे देश को घेर लिया था उसमें महात्मा गांधी जी के भी पैर सने हुए थे यानि कि महात्मा गांधी जी भी दोसी थे इसी तरह से गांधी जी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के निरने के खिलाफ सिर्फ सावरकार या हिंदू महासभा या फिर RSSS के लोग ही नहीं थे बलकि बड़े अस्तर पर, अंतराश्ती अस्तर पर महात्मा गांधी जी के इस फैसले का पुर्जोर विरूद किया जा रहा था कि जब पूरी दुनिया में हिटलर के खिलाफ, हिटलर के तानसाह के खिलाफ उसके नाजिवाद और फासिवाद के खिलाफ लडाई चल रही थी, दितिये विश्विद्ध हो रहा था, तब महात्मा गांधी इस लडाई में विश्व का साथ देने की जगा पे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन प्राराम कर दिये थे, जिससे हिटलर को फाइदा हो रहा था, हिटलर के खिलाफ दितिये विश्विद्ध में बिटेन का साथ न देकर, भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने पर गांधी जी को अमरीका के कई अखवारों में, जापान, जर्मनी और इटली का दलाल तक बता दिया गया था, और इसे गांधी जी द्वारा बेवकू से इंदा गांधी प्लांग, मतलब गांधी जी की विचारधारा या फिर उनकी सोच या उनका प्लान भ्रामक था, इस काटून में जैसा कि आप देख सकते हैं, कि गांधी जी को खुद अपना सर काट करके जापानियों की सेवा में थाली में सदा करके देते हुए दिखाय इस तरह का एक और काटून है, साल 1942 में ही नियर्क हर्डल ट्रिबून में छपा था ये, जिसे जे एन दिंग ने बनाया था, और जैसा कि आप देख सकते हैं, कि इस काटून में भी ये दिखाया गया है कि गांधी जी द्वारा दितिये विश्विद के दवरान हिटलर के ख अंतराष्टी अस्तर पर भारती स्वतंतरता अंदोलन के लिए सम्मान पैदा हुआ था, वो उन्होंने बरवाद कर दिया है, यानि कि अंतराष्टी अस्तर पर जो सम्रिद्धी मिल रही थी, जो सहयोग मिल रहा था भारती स्वतंतरता अंदोलन को, वो उन्होंने खो दिय यानि गांधी जी ने लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया में सभी देश में गांधी जी के इस निर्ने के आलोचना ही हो रही थी क्योंकि दितिये विश्युदी में बेटेन का साथ देनी की जगा भारत में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू करने के फैसली का दक्षिन अफ्रिका में गांधी जी को साथ मिल रहा था दक्षिन अफ्रिका में गांधी जी के इस निर्ने की आलोचना नहीं हो रही थी बलकि दच्छीन अफरिका में बिटिस सरकार की आलोचना हो रही थी कि जैसे ही गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदुलन की घोसना किया वैसे ही उन्हें यानि कि गांधी जी को और कॉंग्रेस के अन्य सिर्ष नेताओं को बिटिस सरकार ने गिरफतार करके जेल में डाल दिया था दच्छीन अफरिका के एमस्टेन स्टार न्यूज में 1942 में छपी ये काटून यही दर्शा रही है चाहे गांधी जी के आलोचना करे या उनकी तारीफों के पुल बांधे लेकिन इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि 1930 और 1940 के दसक के दौरान महात्मा गांधी अपने आप में एक विस्प सकती थे आज हिंदुस्तान दुनिया की पाँचमी सबसे बड़ी अर्थेवस्ता है दुनिया का सबसे ज़्यादा जनसंख्या, सबसे ज़्यादा लोग हिंदुस्तान में ही रहते हैं सबसे बड़ा वाजार हिंदुस्तान ही है तब कभी कभी हिंदुस्तान के परधान मंतरी को फोब्स की पत्रिका में दुनिया के सारुधिक ताकतवर लोगों की लिस्ट में जगह मिल जाती है लेकिन 1930 के दसक्य दोरान जब हिंदुस्तान एक गरीब अनपढ और गुलाम देश था तब भी गांधी जी को कई अंतराश्टिये पत्र पत्रिकाओं में दुनिया के 10 सारुधिक ताकतवर लोगों की सूची में गिंती कर दिया जाता था आज मोदी जी को उस सूची में जगह इसलिए मिलती है क्योंकि मोदी जी भारत के पढ़ान मंत्री है जब UPA की सरकार थी तब सुनिया गांधी को उस सूची में कभी-कभी जगह मिल जाती थी कभी-कभी मनमोहन सिंग को मिल जाती थी इसलिए इन लोगों को हिंदुस्तान के ताकतवर लोगों की सूची में उनके पद के कारण जगह मिलती है उनके व्यक्तित्व के कारण जगह नहीं मिलती है लेकिन महात्मा गांधी के पास उस समय न तो कोई पद था और नहीं हिंदुस्तान उस समय आजाद मुल्क था हिंदुस्तान तो उस समय घुलाम मुल्क था इसलिए महात्मा गांधी जी को जो वो सूची में जगह मिलती थी वो सिर्फ और सिर्फ उनके व्यक्तित्व के कारण मिलती थी साथ 1935 में लंदन से छपने वाली पत्री का Review of the Reviews में कार्टूनिस्ट हैरिसन जे दुनिया के 10 प्रभाव साली व्यक्तियों का एक कार्टून बनाया जो आप देख सकते हैं इस सूची में पहले पाइदान पर हिटलर के साथ अमरीका के राष्टपती रूजवेल्ट थे लेकिन दूसरे पाइदान पर महात्मा गांधी ही थे इस रैंकिंग में जिस बिर्टेन ने हिंदुस्तान को गुलाम बना रखा था उस बिर्टेन के परधान मंत्री तीसरे नम्मर पे थे यानि कि गांधी जी से नीचे थे उस दौर में बिटेन के नेता महात्मा गानी से कितने डरते थे इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जब महात्मा गान्धी 1932 में दितिये गोल में सम्मेलन करने के बाद लंदन से वापस आ रहे थे तो एक अमरेकी पतरि का पोस्ट डिस्पैच में एक काटून छपा काटूनिस्ट पैट्रिक ने महात्मा गान्धी का जिसमें महात्मा गान्धी को भूत के रूप में दिखाया गया था और उस काटून का सिर्षक था अगोश्ट गोश्गोश्वोम मतलब भूत अब घर जा रहा है वापस हिंदुस्तान जा रहा है उस दौर में महात्मा गांधी वो व्यक्तित्व थे जो बिटेन के राजा के आँख में आख डाल करके बोलते थे कि महराज हमारे सारे कपड़े तो आपने चुरा करके पहन लिया है मैं इस धोती से जादा और क्या पहन सकता हूँ इसी तरह साल 1942 में लाइफ पत्रिका में बुरूट आर्ट टॉमस द्वारा बनाये गए एक काटून में हिटलर, मुसलिनी और फ्रेंको जैसे ताना साह हिंदुस्तान के महात्मा गांधी को सलामी देते हुए दिखाये गए है दरसर उस दौर में कई अंतराश्टिय मीडिया में ऐसे खबर और काटून छपे थे जिसमें हिटलर जैसे ताना साह गांधी जी को उकसा रहे थे कि गांधी जी बिटेन के खिलाब भारत में स्वतंतरता आंदुलन को और तेज कर दे ताकि हिटलर को इससे फाइदा हो और हिटलर जैसे तानासाह गांधी जी द्वारा दित्ये विश्विद में बिटेन को मदद नहीं करने के फैसले से खुश थे ऐसा ही एक और काटून पीटर्सबर्ट न्यूज में 1942 में ही छपा था जिसमें हिटलर द्वारा महात्मा गांधी को उकसाते हुए दिखाया गया है इस काटून का सीर्षक था Who is Charming Whom? मतलब कि महात्मा गांधी हिटलर को चार्म कर रहे है या फिर हिटलर महात्मा गांधी को चार्म कर रहा है इसी तरह से न्यूजिलेंड से छपने वाली पत्रिका आउकलेंड स्टार में काटूनिस्ट जेसी हिल ने The Surt and Surtless सिर्षक से साल 1931 में एक काटून छापा था जिसमें दिखाया था कि कैसे हिटलर, स्टालिन, मुसलिनी जैसे उस दौर के सबसे ज़्यादा सर्व सक्तिसाली तानसा महात्मा गांधी और उनके व्यक्तित्म के सामने बौने दिख रहे थे उस दौर में महात्मा गांधी वो व्यक्तित्म थे जो इटली के तानसा के आँख में आँख डाल कर कहते थे आप जो महल बना रहे हैं वो कागज का है तास के पत्ते की तरह गिर जायेगा हिंदुस्तान में गांधी के स्वदेशी आंदुरन को हिंदुस्तान में राष्टवाद के साथ जोल करके देखा जा रहा था लेकिन अमरीकी प्रेस में गांधी जी के सोदेसी आंदूलन को बिजनस की नजर से देखा जा रहा था अमरीका के लोग समझ नहीं पा रहे थे कि जिस अमरीकी कपणों को अमरीकी बाजार में फैलने से अमरीका नहीं रोप पा रहा है अमेरिका के बड़े बड़े बिजनस्मेन नहीं रोब पा रहे हैं उन बेटिस कपणों को महात्मा गांधी ने भारतिय बजार में एक छोटा सा सोरेसी आंदूलन चला करके रोब दिया था ये कार्टून साल 1930 में पंच पत्रिका में थपा था जिसमें अमरीकी उद्योग पती महात्मा गांधी से बिजनस के पार्थ पढ़ाने का आगरा कर रहे हैं इस कार्टून का सिर्षक है How America Saw Gandhi Fassive Resistance और इस कार्टून में गांधी जी को बहुत बड़ा बाइंग पावर वाला व्यक्ति दरसाया गया है यानि कि वो व्यक्ति जो उद्योग पतियों से बहुत सारे माल बिकवा सकता है और वही बाइंग पावर अमरीका के उद्योग पती गांधी जी से लेना चाहते थे, खरीदना चाहते थे या मांगना चाहते थे गांधी जी के जीवन से सम्बंधित और भी कई काटून है जो उनके जीवन के ऐसे पक्स के बारे में बताते हैं जो बहुत कम लोग ही जानते हैं फिलाल इस वीडियो में सिर्फ इतना ही नमस्कार